आज के lecture में हम चैप्टर 18 TRIGONOMETRY की एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। Exercise 18A का हमें सेकेंड क्वेश्चन के पार्ट सॉल्व करने हैं। इस सेकेंड क्वेश्चन में भी हमें प्रूव करना है, प्रूव द फॉलोइंग आइडेंटिटीज, और ये रहा first part. 1 by cos theta plus 1, 1 by cos theta minus 1 is equal to sin square theta upon 1 minus sin square theta. जब कभी भी प्रूविंग आए तो प्रूविंग हम कैसे करते हैं, हमारा मेन काम होता है कि L H S is equal to R H S दिखाना। अगर हम एल एच एस और आर एच एस इक्वल कर लिए तो प्रूविंग वहीं से हो जाएगी। अब यहाँ पर प्रूव करने के कई तरीके हैं, कई मेथड हैं। तो देखिए, पहला मेथड ये है कि सिर्फ एल एच एस को सॉल्व करते जाएं, आर एच एस के इक्वल दिखाएं। दूसरा है या तो आर एच एस को सॉल्व करके एल एच एस दिखाएं, और तीसरा मेथड है कि दोनों को सॉल्व करें और दोनों को इक्वल दिखाएं, यानी एल एच एस को भी सॉल्व करते जाएं, आर एच एस को भी सॉल्व करते जाएं, दोनों को इक्वल दिखाएं। और ये सबसे इजी होता है थर्ड मेथड कि एल एच एस को भी सॉल्व करें, आर एच एस को भी सॉल्व करें, सबसे इजी मेथड है। जब प्रूविंग करना हो ना तो दोनों तरफ हमें करना है एल एच एस और आर एच एस को। तो क्या करिए, जितना छोटा जितना छोटा आप कर सकते हैं सबसे छोटा कर करके इधर और इधर दोनों तरफ कर दीजिए, बहुत इजी है। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, 1 upon cos plus 1, 1 upon cos minus 1, ये रहा एल एच एस। तो एल एच एस लिख दें यहाँ पर, एल एच एस क्या है, 1 upon cos theta plus 1, 1 upon cos theta minus, ये रहा एल एच एस, हम इसको भी सॉल्व करेंगे। और आर एच एस क्या है, sine square theta upon 1 minus sine square theta, इसको भी सॉल्व करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या दिख रहा है, 1 अपॉन cos, रेसिप्रोकल में दिख रहा है। क्या दिख रहा है, रेसिप्रोकल में। तो यहाँ पर रेसिप्रोकल मतलब आपको जब TRIGONOMETRY सॉल्व करना हो ना तो सारे फॉर्मूले एकदम दिमाग में होने चाहिए, आइडेंटिटी, रेसिप्रोकल और जो बेसिक फॉर्मूला है सब आपको एकदम दिमाग में होना चाहिए। जहाँ पे देखें कि अच्छा इसकी जगह हम ये लिख सकते हैं, तो 1 अपॉन cos की जगह क्या लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, sec थीटा।
याद आ रहा है ना, sin और cosec आपस में रेसिप्रोकल है, cos sec आपस में, tan cot आपस में रेसिप्रोकल है। वन अपॉन cos की जगह लिखेंगे sec थीटा और ये रहा प्लस वन। फिर यहाँ पर one upon cos sec theta minus one. कैसे आया? क्योंकि हमने वन अपॉन cos की जगह sec लिखा, क्योंकि ये रेसिप्रोकल रिलेशन है। हो गया ये। अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर ले। अब ये किस तरीके से दिया हुआ है, a plus, इसको b ले ले तो a plus B, ये a minus B, तो यहाँ पर a plus B और a minus B इस तरीके से लिखा है। इसका फॉर्मूला भी आपको आता होगा, a plus b into a minus b. एक बार प्लस एक बार माइनस कब होता है? A square minus B square, ये पढ़ा चुके हैं ना, बहुत इजी था। A square minus B square, A plus B A minus B. तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, A square minus B square. A क्या है? sec थीटा, यानी sec थीटा का square minus B square, B क्या है? वन, तो वन का स्क्वायर वन, यानी एल एच एस क्या आ गया? sec स्क्वायर माइनस वन। क्या आ गया? Sec square minus one, sec square minus one आ गया, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा और सॉल्व कर सकते हैं। अब स्क्वायर में है, वन भी है, तो आइडेंटिटी अब सोचिए, अब आइडेंटिटी कौन सी लग रही होगी, किसमें आता है sec? sec और वन किसमें आता है? Sine square plus cos square is equal to one, यहाँ sec है ही नहीं। One plus cot is equal to cosec, यहाँ पर भी sec नहीं है। sec कहाँ है? sec है हमारा one plus tan square theta is equal to sec square theta, यहाँ पर है, यहाँ पर sec भी है वन भी है, यानी ये आइडेंटिटी लग जाएगी। कैसे लग जाएगी देखिए, ये प्लस वन है उधर जाएगा तो माइनस वन हो जाएगा, यहाँ बचा tan स्क्वायर थीटा, ये हो गया। अब देखिए यहाँ से sec square theta minus one क्या आ रहा है, tan स्क्वायर थीटा, तो बस सीधे यहाँ पर लिख दीजिए tan स्क्वायर थीटा। क्या आ गया? tan स्क्वायर थीटा, ये हमारा एल एच एस हो गया। यहाँ तक सॉल्व करिए, आगे काम लगेगा तो फिर से सॉल्व करेंगे, अभी यहाँ पर छोड़ दीजिए। अब आते हैं आर एच एस पे। हमने देखिए कितने यहाँ पे थे, one one two three four, four चीजें थी, फिर दो ही चीजें बची, अब सिर्फ सिंगल एक चीज बचा, tan बस। अभी तक TRIGONOMETRY भी थी, वन भी था। धीरे धीरे हमने क्या किया, उसको छोटा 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 कर दिया, ये हो गया। अब आते हैं आर एच एस, अब यहाँ पर छोड़ दीजिए। अब यहाँ पर भी देखिए वन टू थ्री तीन चीजें हैं, इसको फिर हम छोटा करते हैं।
आर एच एस यहाँ लिखा हुआ है sine square theta one minus sine square theta. अब वन और साइन स्क्वायर किस आइडेंटिटी में आता है? पहली कौन सी आइडेंटिटी है? Sine square theta plus cos square theta is equal to one, इसी में आता है ना। अब यहाँ, अब यहाँ पर हम लिख सकते हैं, ये यहाँ प्लस में है, इधर आएगा माइनस में, या तो यहाँ करें cos स्क्वायर थीटा, साइन यहाँ पर प्लस में है, उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, one minus sine square theta. अब one minus sine square theta, यहाँ पर one minus sine square theta, one minus sine square theta is equal to cos square theta, यानी इसकी जगह हम लिख सकते हैं cos स्क्वायर थीटा, तो इसकी जगह लिखते हैं cos स्क्वायर थीटा। हो गया ये। अब इसको और छोटा करें, और छोटा कैसे कर सकते हैं, इसको और सॉल्व कैसे कर सकते हैं? साइन अपॉन cos लिखा है, साइन अपॉन cos, ये आपने पढ़ा है tan थीटा में। कहाँ पर? tan थीटा में। tan थीटा क्या होता है? Sine theta upon cos theta. ये फॉर्मूला याद है, tan थीटा क्या होता है? Sine theta upon cos theta. यहाँ पर लगा हुआ है स्क्वायर, तो यहाँ देखिए स्क्वायर करेंगे तो दोनों तरफ करेंगे, यहाँ पर स्क्वायर तो इधर भी स्क्वायर, ये हो गया। यहाँ पर स्क्वायर तो सीधे एन के ऊपर स्क्वायर लगा दीजिए, ये हो गया। तो sine square theta upon cos square theta क्या आ गया? tan स्क्वायर थीटा, यानी इसकी जगह हम इसकी जगह क्या लिख सकते हैं? tan स्क्वायर थीटा, ये हो गया। अब देखिए एल एच एस क्या आया? Tan square theta. R H S क्या आया? Tan square theta. दोनों को हमने सॉल्व किया तो दोनों में L H S tan, R H S भी tan स्क्वायर थीटा दोनों है, यानी एल एच एस यहाँ से L H S is equal to R H S, ये प्रूव हो गया। सिर्फ आपको क्या करना क्या है कि एल एच एस और आर एच एस इक्वल दिखाना है। अब चाहे आप दोनों को सॉल्व करके दिखाएं या सिर्फ एल एच एस को लेकर के या सिर्फ आर एच एस को लेकर के, कोई भी मेथड आप यूज कर, कर सकते हैं। मेन काम है आपको इसे इक्वल दिखाना। समझ में आ रहा है? नोट कर लीजिए। सेकेंड पार्ट है one upon sine theta plus one, one upon sine theta minus one. R H S में लिखा हुआ है cos square theta upon one minus cos square theta. तो पहले हम लिखते हैं एल एच एस क्या है, one upon sine theta plus one, यहाँ पर है one upon sine theta minus one, ये एल एच एस हो गया। हमें दोनों लेकर सॉल्व करना है, तो ये हो गया आर एच एस।
upon one minus cos square theta. Solve करते हैं। तो पहले है एल एच एस, यहाँ पर देखिए रेसिप्रोकल में दिख रहा है वन अपॉन साइन रेसिप्रोकल में, किसका रेसिप्रोकल है? साइन और cosec आपस में रेसिप्रोकल होते हैं, tan और cot आपस में, cos और sec। साइन और cosec यानी वन अपॉन साइन क्या हो जाएगा? cosec थीटा। यहाँ पर हो गया प्लस वन, इसकी जगह फिर से लिखेंगे cosec थीटा माइनस वन, ये हो गया। हमने क्या किया है, वन अपॉन साइन थीटा की जगह cosec थीटा लिखा क्योंकि ये दोनों आपस में रेसिप्रोकल हैं। अब यहाँ पर ये इसको अगर हम ए ले लें और इसको बी, तो ए प्लस बी, यहाँ पर ये ए और ये बी, तो a minus b, a plus b फिर ब्रैकेट ए माइनस बी, तो ये किसका फॉर्मूला बनता है? A plus b into a minus b होता है a square minus b square. A plus b into a minus b क्या होता है? A square minus b square. A square यानी cos cosec square theta minus one, ये हो गया एल एच एस। अब यहाँ पर आइडेंटिटी आ रही है क्योंकि कोई भी यहाँ पर TRIGONOMETRY स्क्वायर में हो उसके साथ वन हो, तो यहाँ पर सीधे दिमाग जाना चाहिए TRIGONOMETRY आइडेंटिटी पर। किस आइडेंटिटी पे cosec आता है? किसमें आता है? One plus cot square theta में होता है cosec स्क्वायर थीटा। cosec किसमें आता है? One plus cot square theta is equal to cosec square theta. यहाँ लिखा है cosec माइनस वन, यानी ये प्लस वन को उधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन और यहाँ पर बच रहा है cot स्क्वायर थीटा, यानी cosec square theta minus one, cosec square theta minus one की जगह लिख सकते हैं cot स्क्वायर थीटा। ये हो गया। अब ये हमारा एल एच एस आ गया, सबसे छोटा हमने तोड़ लिया, सिर्फ एक बचा cot स्क्वायर थीटा। अब इसको यहाँ पर छोड़ दीजिए। अब आइए आर एच एस पे, यहाँ लिखा हुआ है cos square theta one minus, फिर यहाँ पर वन और एक TRIGONOMETRY है, वन और एक TRIGONOMETRY का स्क्वायर है, तो फिर जाना चाहिए दिमाग कहाँ पर? TRIGONOMETRY आइडेंटिटी पर। किस आइडेंटिटी पे cos आता है? पहली sine square plus cos square theta is equal to one, ये होता है।
Plus cos square theta है, उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो यहाँ हो गया वन, ये प्लस उधर गया minus, one minus cos square theta क्या है, साइन स्क्वायर थीटा। इसकी जगह क्या लिखेंगे, साइन स्क्वायर थीटा। ये हो गया। अब यहाँ पर TRIGONOMETRY और क्या याद आ रहा है, cot थीटा होता है cos upon sine, cot theta होता है cos अपॉन sin. जितने क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतना ही इजी चैप्टर लगेगा। तो यहाँ पर हो जाएगा cot theta is equal to cos theta upon sine theta, ये होता है फॉर्मूला। यहाँ पर स्क्वायर है तो दोनों तरफ स्क्वायर कर लेंगे, तो यहाँ कॉट स्क्वायर थीटा, यहाँ cos square theta upon sine square theta. इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, कॉट स्क्वायर थीटा, तो यहाँ पर लिख देंगे। ये हो गया, ये रहा हमारा आर एच एस। अब देखिए एल एच एस है यहाँ पर cot square theta, R H S भी है यहाँ पर कॉट स्क्वायर थीटा। यहाँ क्या आ गया, एल एच एस और आर एच एस दोनों इक्वल हो गए, तो यहाँ से हमारा प्रूव हो गया L H S is equal to R H S, ये हमारा प्रूव हो गया। समझ में आ रहा है कैसे करते हैं, नोट कर लीजिए इसे। थर्ड पार्ट है one upon sec theta minus tan theta plus one upon sec theta plus tan theta is equal to two cos theta. पहले पहले लिखते हैं एल एच एस, क्या है यहाँ पर one upon sec theta minus tan theta plus one upon sec theta plus tan theta, ये हो गया एल एच एस। और आर एच एस क्या है, टू अपॉन cos थीटा, ये हो गया। अब एल एच एस पहले सॉल्व करेंगे, एल एच एस ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है one upon sec theta minus tan theta plus one upon sec theta plus tan theta. तो यहाँ पर हम अब क्या कर सकते हैं, यहाँ रेसिप्रोकल भी नहीं लग रहा है, कोई भी फॉर्मूला नहीं लग रहा है, तो सीधे हम एलसीएम लेते हैं। क्या करें, एलसीएम ले लें। एलसीएम क्या आएगा, जब आपको TRIGONOMETRY में एलसीएम लेना हो तो सिंपल आप क्या करिए, ये जो नीचे लिखे हैं ना डिनोमिनेटर में, अगर इनका एलसीएम लेना हो तो सिंपल आपको करना क्या है, दो चीज़ें हो, मान लीजिए एक ये है एक ये, तो नीचे वालों को दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर दीजिए, वही हमारा एलसीएम हो जाएगा। यहाँ पर ये sec theta minus tan theta और ये sec theta plus tan theta, दोनों नीचे वालों को यानी डिनोमिनेटर को हमने क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया, दोनों डिनोमिनेटर को हमने मल्टीप्लाई कर दिया, तो यही हमारा एलसीएम हो गया। जब Trigonometry में आपको एलसीएम लेना हो तो सिंपल करना क्या है, जो डिनोमिनेटर में वैल्यू दी हो ना, दोनों दोनों वैल्यू को मल्टीप्लाई कर दीजिए, वही एलसीएम हो जाएगा। ये हो गया एलसीएम। अब देखिए ऊपर लिखना है ये वाला, पहले क्या है ये हमने पहले देखिए डिनोमिनेटर में हो गया ये एलसीएम, फिर उसके बाद यहाँ इसको लिखना है पहले। जब आप इस तरह कर रहे हो डिनोमिनेटर में दोनों को मल्टीप्लाई, तब ऐसे करना है। बाकी अगर नंबर है जैसे two by four plus six by six इस टाइप में हो तो आप जैसे एलसीएम लेते हैं वैसे करिए। यहाँ पर ये नहीं कि इसको ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे तो भी सही है, बट ऐसे नहीं करिएगा। हम यहाँ पर सीधे करेंगे जब कोई Trigonometry की मतलब कोई Trigonometry दिया हो तब। ये हो गया। फिर यहाँ पर पहले हमने लिखा ये, फिर दूसरा यहाँ पर लगाना है प्लस। अब क्या लिखेंगे, अब इसे लिखेंगे sec theta minus tan theta. पहले इसे लिखना है, बाद में इसको लिखना है। ये हो गया। हम क्यों इस तरीके से लिख रहे हैं, देखिए अगर नीचे देखें डिनोमिनेटर में तो एलसीएम लेना आता है, ठीक है, एलसीएम आ गया हमारा। अब हम एलसीएम जब ले लेते हैं तो कैसे लिखते हैं नंबर न्यूमरेटर में, देखते हैं यहाँ से डिनोमिनेटर से, तो यहाँ से माइनस थीटा, यहाँ से माइनस थीटा, क्या नहीं है, ये नहीं है, तो इसको लिख लेते हैं। फिर यहाँ पर आइए, sec प्लस लिखा है, sec प्लस tan थीटा नीचे डिनोमिनेटर में, यहाँ एलसीएम में ये लिखा है, ये क्या नहीं है, ये नहीं है, तो इसको यहाँ पर लिख लेंगे। समझ में आ रहा है, जैसे समझ में आए वैसे इसको कर लीजिएगा। ये हो गया। अब यहाँ पर plus tan theta minus tan theta दोनों आपस में cancel, sec theta plus sec theta two sec theta हो गया ये। Sec theta minus tan theta, sec theta plus tan theta, a minus b a plus b, a plus b into a minus b, a square minus b square, ये होता है ना, a plus b into a minus b होता है a square minus b square. यहाँ पर वही फॉर्मूला लग जाएगा, a plus b into a minus b, क्या हो जाएगा, ए है हमारा sec यानी sec square theta minus b क्या है tan, तो tan स्क्वायर थीटा।
आ रहा है। अब यहाँ पर आइडेंटिटी पर आइए, स्क्वायर दिखने लगा। किस आइडेंटिटी पे tan और sec होते हैं? तो यहाँ पर one plus tan square theta होता है sec स्क्वायर थीटा। ये प्लस में है, उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो sec स्क्वायर थीटा, ये प्लस में उधर गया माइनस, तो यहाँ हो गया tan स्क्वायर थीटा, यहाँ बचा वन। तो sec square theta minus tan square theta की वैल्यू क्या आ गई? वन आ गई। तो यहाँ से two upon sec, sorry two sec theta upon one, इसका मतलब आ गया टू sec थीटा। ये हो गया L H S. L H S क्या आ गया? टू sec थीटा। अब ये सबसे छोटा यहाँ पर कैलकुलेट हो चुका। अब आते हैं आर एच एस में। आर एच एस में लिखा है two cos, two upon cos theta, reciprocal में दिखा आपको टू, इसको लिख सकते हैं one upon cos theta. Reciprocal में दिखा तो cos और sec आपस में रेसिप्रोकल होते हैं, तो वन अपॉन cos थीटा क्या हो जाएगा? sec थीटा। यानी वन अपॉन cos की जगह लिख सकते हैं sec थीटा, तो यहाँ पर लिखेंगे टू वन अपॉन cos की जगह sec थीटा। तो ये हो गया हमारा R H S. R H S आ गया two sec theta, L H S आ गया टू sec थीटा, यानी एल एच एस और आर एच एस दोनों इक्वल हो गए। जब एल एच एस और आर एच एस दोनों इक्वल हो गए तो ये हमारा प्रूव हो गया। आ गया समझ में? नोट कर लीजिए। यहाँ से हमारा ये थर्ड पार्ट कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट lecture में हम फोर्थ पार्ट से सॉल्व करेंगे। Thank you for watching this lecture.